कि नमस्कार मैं कुमाराकेश और आफ देख रहे हैं समक्त भारेश्ची दी आज हमारे साथ हैं प्री लोकनात शर्मा जी कैविनेट मिलिस्टर हैं गवर्मेंट आफ सिक्किम के और सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा जो रोलिंग पार्टी है सिक्किम में उसके वाइस प्रस्टरेंट हैं और इन चार्ज हैं किसान भोर्चा के साथ साथ इनके पास कई ऐसे विभाग हैं जो कि सीधे जन भावनाओं से जोड़ी हुई है और गैनिक फार्मिंग इनका प्रेव इसे हैं हमारा हमारा जो मीडिया का मं संपर्ट मंत्राल है उसके भी मंत्री हैं उसके अलावा जो इनके पास विभाग है आपको लगेगा कि एक मंत्री के पास इतने विभाग भी ऐसे विभाग भी हो सकते हैं तो यह भी अपने आप में लगेगा कि लोग कितना काम करते हैं इनके पास ministry of food security है agriculture है horticulture है cash crops है animal husbandry live stock fisheries veterinary service information publication printing and all एक व्यक्ति इतना काम और इनका जीवन पुरा संघर से धरा रहा है आम आदमी के लिए जीते हैं आम आदमी के बारे में सोचते हैं और खुद भी आम आदमी है वे सिक्की में इनका consistency है और अपने आप में मैंने देखा है उनके consistency को कि लोग इतने इन से जुरे हुए है इतना इनका जुराव है अपने आप में एक भाव पक्ष जो है सास्ता जन पक्ष दोनों प्रवल है और इसलिए दसवर्सों से राज़िती से जुरे हुए है आज ह festival सिक्की में गंटोग में आयोजन करवाने जा रहे हैं और 10 से 14 दिसंबर 2021 यह अपने आप में बहुत बड़ा काम है जिसमें कि यह subsidy भी देंगे वहां सिक्की में फिल्म बनाने वालों को साथ साथ वहां पे बाहर के जितने फिल्मकार हैं उनको बुला रहे हैं और 15 नमबर तक इन्होंने date रखा है उसमें क्या-क्या सुविधाय देंगे प्रमोट करने के लिए क्या-क्या करेंगे साथ साथ और्गेनिक जो farming है इसको लेकर के जो इनका काम चल रहा है इनका प्रियोग करते रहते हैं तो और साथ-साथ राजनिती को लेकर के सिक्किम क्रांतिकारी बोर्चा जिसके नेता है प्रेम सिंग तमांग गोले जी वह शिक्षक रहे हैं यह भी पुलिस सेवा में रहे हैं उसके स्वागट है समगरभार टीवी में आपको हम विल्कम करते हैं नमस्कार नमस्कार आप ग्लोबल फिल्म फेस्टिवल जो आयुजित करवाने जा रहे हैं उसके बारे में फुरा विस्तार पुरुबक हमारे दर्शों को बताएं यह जो कार्ष्ट्रम आप कर रहे हैं इसका जो प्रियोजन है क्या है उसमें कितने लोग आएंगे इसकी भागेदारी होगी विचार है कैसे क्या कर रहे हैं और फिल्म से पी लेकर जो प्रियास है उसके बारे में सबसे पहले तो मैं समग्र भारत जो टेलिवीजन में आपके मत्यम से और मैं सिक्किम सरकार की सम्मान ने मुख्य मंत्री यहों हमारा सिक्किम क्रांदिकारी मुर्शा पार्णी का अधिक्षा स्रिमान प्रेम सिंह तामां गोली जीव के तरफ से समग्र शिक्किम जंता के को जो भी यह माद्यम से सुन रहे देख रहे उन सब को मैं आभार बैक्त करना चाहता हूं और जो आपने हमको प्रस्ण पुछा है कि यह सेकेंड ग्लोबल फ्लीम फेस्टिवल 2021 जो हम लोग सिक्की में अभी इस बार भी केंटुप में इसका आयोजन करने जा रहा है यह हमार जो सुस्टार मुख्यमंत्री महोदय का एक घीजन एक बड़ा प्रोजेक्ट है जह कि शारा फ्लीम निर्मा आता लोग जो भी फ्लीम इंडस्री में काम कर रहा है रोडुशको उन सब के गैंग टॉक में ही इसका आइजन हो रहा है तो हम यह फिलिम फेस्टिवल के माध्यम से आपका सिक्किम का नजरिया सिक्किम में फिलिम सुटिंग करने के लिए हम लोग ने एक सोच जगा को चीनीद करके वह आज हमने यहीं दिल्ली से हमारा समाने ने मोखे मंत्री महादा ने सिक्किम से इसका बीमोजन कर चुके है तो हम वह आइडेंटिफियाए किये हुए जगों पर सुटिंग के लिए भी हम वह जगा दिखाएंगे और वहाँ पर बहुत रंगरंग कारेक्रम होगा ट्रेडिशनल कल्चर जो सिक्किम का हमारा अरगेनिक खेती है उन से अगर से बाहर से भी बहुत लोग आ रहे हैं इसका कंफरमेशन हमाई मिल चुका है तो हम यह सेकेंड ग्लोबल फ्रिंट फेस्टिवल में हमारे सर्खार के तरफ से समानने मुख्यमंत्री श्रीमान प्येस तामांग जी के तरफ से हम आपको आमंत्रित करते हैं आपने बढ़ा कि इसमें इतने फिल्म की प्रविश्टिया मंगा रहे हैं नॉमनेशन मंगा रहे हैं अभी जो आपसे बाचित हो रही थी कि नेपाल भूटान कंट्री है और कई कंट्री को आपने इन्वाइट किया है लेकिन साथ-साथ आप इसमें कुछ सबसीदी भी दे सिक्किम में बनाएंगे जो 75% से ज्यादा सुटिंग सिक्किम में हो और कलकार भी सिक्किम से ही जुड़े हो सिक्किम के हमारे नागरिक युवा और अभी आगया आ रहा है उनको 75% जो केरेक्टर मिले सिक्किम के और जितना भी डेस्टिनेशन जो सुटिंग करने जगा है स सिक्किम में 70% से जैदा जो सूट करेगा है। उनको हमारी सरकार, हमारे मुख्यमंद्री महोदे ने एक घुसना की है। हम सबसीडी देंगे। जो छोटे-छोटे फ्लिम में वो देख कर हम जोए 20 लाइव से एक कॉरण सबसीडी देने का घुसना हमारी सरकार, हमारा सम्मान किया है इसका सारा चीज हम लोग अभी तैयर कर रहे हैं सिंगल वींडो बनाने जा रहा है ताकि कोई निर्माता आए उनका आवेदन पेश करें और सारा चीज सरकार हमारा आईपियर डिपार्टमेंट जहां जहां पर्मिशन लेना हो सब क्लियर करके अगर वह अथेंटिक है सही आदमी ने आवेदन चड़ाया तो उनका हम सिंगल वींडो से उनका सब पर्मिशन दे देंगे और वह सिक्किम में सूट करेंगे उसको वेरिफाइक करके जो सबसीडी देना है उनका जो सिक्किम से सबसीडी के अलावा हम बहुत होटेल में गाड़ी में उसका भी हम ग 75% सिक्किम में वना है और उसका जितना character हो वो भी हम सिक्किम बासी को सिक्किम का जो भी talented यूथ है और नारी है'S उनको ही देना पड़ेगा वो भी उसमें शर्थ होगी हां शर्थ है उसमें उसमें तो मुझे लगता है कि इस तरह का यह हमारामुक्री महोदय का बहुत-बड़ा है दूसरा चीज अभी हमारा परतमान सरकार जो Shikitta क्रांतिकारी मरचा पार्टि ने सरकार बनाई और हमारे मुख्यमंतर इस्का बांग जी ने इसका लीट कर रखा है उसे हमारा देश भी में सारा अंतरहास्टे लेवल में हमारा सिक्किम को हम प्रस्तुत करने चाहते हैं, वहां का लोग कैसा है, वहां का कल्चर क्या है, टूरिजिम में क्या क्या होता है, और हमारा जो अर्गेनिक खेती हम लोग करते हैं, वहां पर फुली अर्गेनिक है, उसमें हम लोग कैसे आगे बढ़ रहा है, इसको हम चि झालेक खेटी की बात रही तो और गिने क्षेटी में आपकी stress को promote कर रहे हैं आपके पास एक एजनसी भी है जो और इनिक फार्मिंग को certification भी करती है उसका पहला जैंसी है और अनहलांकि हलेक राज्यों इस तरह के दिन्सी है लेकिन सिक्किम कई मावलम है या फुट प्रोसेसिंग के सामान को ले करके काफी कामभार हो भी रहा है उसको किस तरह से प्रमोट करते हैं और कितने मात्रा में आपके सिक्किम में यह औरगनिक कीटी का काम हो रहा है हमारा इस्टेट तो फुली और्गेनिक 100% और्गेनिक फार्मिंग इस्टेट जो हमारा उसका सुब्ड सिक्किम में और्गेनिक फार्मिंग करने का हमारा एक विभाग बनाया हमने हमारा सर्कार में जो पहले होता था और्गेनिक का नाम तो अभी हमारा सिक्किम में हमारा मु प्रोडक्शन में फाइदा हो उसमें हम लोग काम कर रहे हमारा औरगेनिक खेती हमारा पैसा हो गया और यह जो भी हमारा औरगेनिक प्रोडक्शन है वो देश-बिदेश में पहुंचाने के लिए हमारा सोका जो सिक्किम इस्टेट औरगेनिक सौटिफाइंग एजेंसी मेरे विभाग जो agriculture के अंदर में आता है वो autonomous body बनाया और ये शोका अभी हम अभी लादक से आये हैं हम चार दिन के दोरे पर वहां कर गिया थे लादक यूनिन टेरिट्यूरी है लादक उसमें दो साल जे काम चल रहा है कि हमारा शोका वहां पर certify करने का काम कर रहा है उनकी सर्ख वहां का चीफ executive council executive council सबको मैं कारगिल नोब्रा ले सारे जगहा पर मैं जाकर वहां जो हमारा काम हो रहा है उसका दवरा करके मैं आया और वहां सारे farmers भी interstate organic करने के लिए तो हम सिक्किम तो fully organic हो गया तो हमारा एक agency और state में जैसे उतर परदेश में हो अरुनाचल में हो गवा में हो हमारा सिक्किम तो होई गया और ले लादक में अभी हम कर रहे यह हम कहने चाहते हैं कि organic farming एक सेहत के लिए अच्छा है जो chemical ना use करके जो production होगा उसे हमारा life बढ़ जाता है और हमारा farmers को उसमें value add करके और organic और in organic को हम organic वाला समान को value add करके हम बजार में पहुंचाने के लिए खेती किसान करने क्रिशक को फाइदा पहुंचाने के लिए हमारा एक process होगा और हमारा सिक्क्म में हमारा समाने मुख्यमंत्री महोदा का एक agriculture is future future is agriculture क्या बाद लाइविस्टर एंड फ्यूचर इस लाइविस्टर अब हमारे हम यह करोना वाइरस के कारण सारा देश रास्ट्र में सारा बिश्व में यह एक भायानक वाइरस के कारण बहुत का मृत्व हुआ सारा लॉक्डाउन हो गया देश विदे सारा लॉक हो गया कोई गाड़ी नहीं चलता है काई पर होटेल नहीं है बैवसाहिप बंद हो गया लेकिन हम जो किसे भारा दाश्एयों को हम सब को सिक्न बाश्य हो जहां भी रहने हुरा हम जो माणों हो अम शौन हो सारा चीज बंधू हुआ सब ठप हो गया लेकिन हमारा पेट बन नहीं होता आहीं और उस ताइम खुला हाट खुला था हमारा पर खाने को चाहिए, अगर हमारा क्रिशक को हम इद्जत नहीं करेंगे, अगर क्रिशक वो उत्पादन नहीं करें, तो जितना भी जो कुछ भी हमारे पास है, तो वो अगर हमारा लाइफ नहीं है, हेल्थ नहीं है, खाने का चीज नहीं है, तो कोई फाइदा का चीज नहीं ह होगा इसलिए हमारी सर्खार हमारा मुख्यमंत्री महोदया हम सब लोग मिलकर यह बोलते हैं एग्रिकल्चर इस फ्यूजर सारा भारत बासे को मैं यह बोलना चाहता हूं हमारा जो भी नौजवान भाय बैन लोग है जो अभी पड़ा लेकर नोकुरी के लिए इदर उदर भा सस्टेंड होने वाला बीजिनेश अभी एग्रिकल्चर हर्टी कल्चर फीशरीज एनिमल लाजमें रेट तो इसी कारण और गेनिक सप्लाई अगर हम कर सकते हैं खेती के माध्यम से और हमारे अन्नादाता जो क्रिशक है उनको हम कहां से भी हो सपोर्ट करें तो उनका लाइ कई एक सुस बनाकर हम लोगने सिक्किम में वेग्ジャंपल देने चाहते हैं जो आन्य राजय में किये है या नहीं हमको पता नहीं लेकिन जब हमारी सर्खार आई सिक्किम में दूद का उत्पादन बहुत कम था और हम लोग सिल्गुडी से दूद सिक्किम लेकर जाते थे और हमारे इतना बड़ा 76,000 हेक्टर जमीन हमारे खेती योग्य जमीन हम लोग ने एक डेटा बनाया है हमारे सोफटा ने जो सिक्किम फार्म मुख्य मंत्री महोदय ने एक बहुत बड़ा एलान किया कि अगर कोई भी दूद बजार में अगर सोसाइटी में लेंगे तो एक लिटर दूद में आठ रुपया पैसा इंसेंटिव के तौर पर सरकार ने देने का घोशन अगी तो ये घोशना करने के एक देर साल के अंद क्या उदेश हो गया वो सारा पैसा दूद का दाम तो उसका मिलेगा ही अगर एक लिटर दूद उसने सोसाइटी मिल्क सोसाइटी में लाया तो उसका आठ रुपय पैसा इंसेंटिव के तोर पर सरकार सीधा उसके खाता में डाल रहे है तो यहां से क्या होगा आर्थिक इस को फाइदा का काम सर्खार करते हैं, तो देश के इकरनोमी में इसको फाइदा मिलेगा, जीडिवी बढ़ेगा। उसीतरह एग्रिकल्चर प्रोड़क में हमारा सर्खार मुखिमंतरी मोहदे ने गर दूसरा सोस बनाया, कि अब हम नोकरी करने वाले दो सर्खारी नोकरी कर उसका खेती कोई जंगली जनावर आकर खाये तो नक्सान में चले जाएंगे और गरीब होगे इसलिए मेरी सरकार मेरा मुख्य मंत्री महोदे ने एक और दूसरा एक है स्टोरिक स्वर्श बनाकर दूसरा काम शुरू किया उसमें से हमारा जैसे एक केजी आप बड़ा एलाइ जैसे बड़ा आलाइंचे में 100 रूपया, अधरक और सेल करेगा तो 20 रूपया, वो हल्दी करेगा तो 10 रूपया, संतरा करेगा तो 20 रूपया, कीवी करेगा तो 20 रूपया, डाल में 25 रूपया, गोवी और ये मुली में 7 रूपया, 5 रूपया करके हमेरे 13 आइटम में, 13 13 जो भी प्रोड़क्शन हो खेतीessa हर्टि कल्चर एंग्रिकल्चर प्रोड़क्र में सर्कार से इसेंटिव में Windows लाइchsप वो उसमें से पांस कड़ रुपया पाइसा सरकार ने इंसेंटिव गिले बहुत काम बतलब आप लोग पूरे लोगों तक पहुचने के लिए इस तरह से काम कर रहे हैं वो अपने आपने तो अनूठा है ही जिस तरह से हमारे पदान मंदर इंदर वह दी किसानों के खाते में स सरकार जब 2019 में हमारी सरकार बनि शीक्की में करांति का रिमोसथा पार्टी की सरुखार और मुख्य मंतरी हमारा समानेन यंशी मान पीय स्तामंग बन गये उस सन हम को यह मंतरा लाय का जिम्मा दिया अग्रीकल्श वार्टे माइना तो उस ततन दो आदमी खाली वो पैसा का प्रदान मंत्र यो भारत के है उनका सुच जोपियम किसान का आंदा में दो गुना होना चाहिए इसके पिजिए हम लोग ने शारा डिपार्टमेंट हमारा सेक्रेटेरी से लेकर नेचे तक काम करने शुरू कर दिया तो आज हमारेласт nodam से ज्यादा और नौ प्रोर हमारी फार्मर वो पाइसा से फाइदा ले रहे तो यह अपके आपके आपके हाँ किसान आंदुल डेशी कोई बात नहीं यह किसान संथुस्ट है नः हमारा किसे खूस है क्योंकि जो भारास सरकार का निर्देश है हमारा मुख्य मंत्री महोदय का जो निर्देश है किसान के पक्समें वो हम लोग काम कर रहे हैं जूट के गाउं में जाकर हमारा विवाह का सारे अधिकारी गाउं में जाते हैं कि इसका ये सम्मान निदी के तहद ये मिला की नहीं पीम किसान मिला की नहीं और ये जो भी इंस concept आयाद एक साल में 6,000 रुपे बीना काम वो डायरेक उनके खाते में चलते हैं दो-दो-हजर करके इसे तो गरिब किसान का एक बहुत बड़ा सयोग मिल रहा है इसलिए मैं सिकिम के तरफ से सरकार के तरफ से हमारा प्रदान मंत्री मौहदय को बहुत-बहुत धन्यवाद भी और चारो जिले अपने आप में अभूत-पुर्व हैं मैं तो कई देश-विदेश घुमा हूँ सुझेलन भी कई बार गया हूँ मैं तो पता हूँ कि भारत का मोर्द सिक्किम जो है अधि आप चांगू लेक देखें या फिर उदर नातुला दूरा है सारा कोला है जो भी कि बात कि opens गो लेकर के अभी इस प्राज में की क्या हैוס कब गो ना हमारे सिक्किम बहुत मवध देर करना है और हमारे सरकार ने जो बार सरकार ने डीक्लेर करने से पहले ही हम gotta मुखे मंत्री महोदय ने जब हमारा सरकार बनी थी एसेमली चल रहा था उसी टाइम लोगडाउन का खोशना किया हमारा सिक्की में बाहर से आने वाला टूरिस को दिया और उसके बाद हम लोग ने सरकार के निर्देश के साथ सारा कोरोनो भाइरस को ना फाइलने के कारण बह सऑन भी मिला है हमारा मोके मंत्री महोदय ने सारे जिल्ले में जाकर कोरोनो भाइरस से बसने के लिए हम लोगे हमारा बिभाग आईपर बिवाग से और बिविन बिवाग से बहुत बड़ा मनिटर करने का काम किया फीर भी यह वाइरस सारे हमारे सिक्म में आ चुका है लेक देल पहुंचाने का काम हर घर में अभी तब भी जीश घर में कोरना पॉजिटिव उसका रिपोट आता है तो हमारे आडीडी के द्वारा रूरल डेवल्यमेंट डिपार्टमेंट के द्वो और वीडियो के मार्फ़त उनके घर में अभी भी रासन पहुंचाने का काम हो रहा से कोशिश करेंगे और एक बहुत बड़ा बात हमारा से किम में ऑक्सिजन कम होने का सवाल नहीं आया हमारी सब्सक्राइब पहले एक साल पहले हमारे मुख्यमंत्री में होदाई ने स्टनिम हस्पिटल में एक ऑक्सिजन का प्लांट लगाया था यह इस्वर के चलते यह दिम अक्सिजन के कारण एक भी देथ हमारे सिक्किम में नहीं होगा यह बहुत बड़ी बात है अवे तो भारत सरक्राइब प्रदान मंत्री महोदय ने और यह ऑक्सिजन प्लांट लगाने के लिए हमारे गेजिंग वेस डिस्टिक में हमारी सिंग्ताम में नार्थ और गैंटो प्रदेश को नहीं मिल सका दो तीन चार ऐसी उपलब्धियां जिसके आपको लगता है फक्र है आपकी पार्टी को भी और आपकी सरकार को भी नहीं ये इस तो एक अन्गिनेत हमारा उपलब्धी बढ़ रहा है जैसे मैंने अग्रिकल्चर का बात कहुं है अग्रिकल्चर दो पीम किसान जो सम्मान न रहा था शेजार उपया तो अभी टेन थाउजन प्लस हमारा फाइदा ले रहा है ये तो कितना बड़ा उपलब दिये दूसरा चीज हेल्थ सेक्टर में उस तैम मेरे मेरे जिल्ला वेस्ट में से है गेजिंग बर्मिक मेरा चेत्र है निर्वाचन चेत्र वहाँ पर हमारा दिश्टिक हस्पिटल पडता है वहां पर एक भी कोई एक्सरे का आचा मैसिन नहीं था वहां पर आई श्रे का कोई प्रवंदर नहीं था वहां पर ब्लोड बेंक का परिस्थिति नहीं था butter टेस्ट करने की लेबरेटरिय में अच्छा नहीं था अब हो कर सारा पैसंसे और जो डिस्टिक हस्पिटल है वहाँ पर सिटी स्कैन है वहाँ पर पैथोलोजी है वहाँ पर आईशियू का दस बेड़ है और हम लोग डाइलेशिस अपने ही वहाँ पर काफी काम हुआ इसका मतलब यह और मुख्यमंत्री महोदे के अपने तरफ से CMO Office से एक एक बीमारी जो गाउं में रहते हैं बीमार हो गया हमारा एक जन कल्यान प्रकोस्टर बन गया है जो पार्टी से वह चलता पार्टी का एक प्रकोस्टर बन गया उनका काम है कि हमारा मुखे मंत्री महोदय का छोटे बेटे ही उसको लीट कर रहे है वो यंग यूट को गाउं गाउं जाकर जो बीमारी हुआ हस्पीटल एड़ीड हो रहे है वो गरीब है तो उनको डायरेक्ट सीमो आफिस से उनका पैसा चेक के द्वारा वहां पर पहुंचाने के काम और काइन जानों के से द्वारा पहुंचाने का काम एक भी गरीब बिमारी कोई भी ओ सिक्किम बासी और सिक्किम से बाहर आए हुए वहाँ पर बैट रहे है वहां बिमारी हो चुक है उसके पीछे भी हमारा सरकार हमारे मुख्यक हमारा इंसेंटिव दूद में 8 रुप्य पईसे पर प्रती लिटर यह तो कहीं भी आपने भी नहीं सुना होगा एक लिटर दूद आप सोसाइटी में जाकर मिलक उनियन में दे रहे हैं आपका दूद का दाम तो मिलेगा हमारा वहां पर दूद का दाम हम अमारी सरकार आने के रखा है और 43 रूपीस मिनिममम दूद का दाम मिलेगा मैक्सिमम सेवेंटी नाइन रूपीस यह हिस्टोरी काम हमारी सरकार कर रहे हैं एक मैने में साल में कम से कम 20-25 क्रोर दूद के इंसेंटिव में पैसा चला जा रहा है वो पैसा काई ना जाकर सीधा हमारे किसान के पाएंची हो अद्वा अदरक हो अल्दी हो तंतरा हो दाल हो कीवी हो मूली हो गाजर हो फुलकोपी हो जो भी हो उसमें 13 प्रोडक्शन में सरकार ने इंसेंटिव गोशना की उसके तहदी हमारे किसान लोग बहुत फाइदा हो रहा है और दूसरा हमने किया डैबलोमेंट क्रेडिट किसी को फार्म चलाने का इच्छा है खेती करने का इच्छा उनके पासपाइसा नहीं है तो हम लोग बैंक से रिक्वेस्ट करके डैबलोमेंट रू क्रेडिट करके अभी 500 से ज्यादा फार्मर्स वो फंड वहां से लोन लेकर सब्सिटी लोन लेकर वहां से भी वो खेती का काम आगे बढ़ा रहा है इसी तरह हमारा एजुकेशन सिस्थम बहुत अच्छा हो रहा है गाउं में रूरल में जो रोड कनेक्टिविटी बहुत अच्छा हो रहा है और इतना सारा कि हम लोग ने उपरलब्दी तो ओल इस पेंशन में हो और जितना भी पेंश हो हेल्ट सेक्टर हो एजुकेशन दो हो एग्री कल्चर हो हर्डिकल्चर हो अनिमल हस्बेंडुब्लिव फीश। हो और सारे सेक्टर में हमरी शंखार जंटा को सुविधा पहुंचाने के लिए बहुत पोसिस कर रहे है बहुत एपने पास विभाग का काफी आपने अध्यन है लगता है काफी जमीनी अस्तर पर आप काम कर रहे हैं बता रहे हैं जो आप बता रहे हैं जो आपने काम किया है Paryля काफी आप से सवाल है है कि आप पुलिस में थे फिर राजणिटी में आए तो ऐसा क्या लगा कि आप राजणिटी में आए दूसरे कार्ज में नहीं गए ऐसे क्या प्रेरना मिली आपको कि आप राजणिटी में पिर चनाओ लडए फिर गीते और नंत्री बन गाए देखिए मैं दो बहुत चोटा सा परिवार और मेरी माता पिता गाओं के क्रिशक वह बहुत एक छोटे से गरीव परिवार से मैं पहस्रीम शिकिम के एक दुर्गम गाओं रूंगदू बर्थांग बोलते हैं से मिले हैं झ्होटी उमेर्ड से क्लासिक से महें दूसरी घर में जाकर नोकर तरह काम करके उनका सेवा करके मैंने पढ़ाई किया हूं मैंने दूट डारी में मैं पंदड़ी रुपया सेलेरी में सुब्श जाकर दूट डारी चला में वह आपको 87 788 में तो उसी तरह मैं आगे बढ़ा और नोकरी मिला पुलिस में मैं एंजिए ओ में काम करता था लोग उनको सेवा करने का मेरा बहुत बड़ा सोक था जो कोई बीमार हो कोई कहा हो उसको help करना और हमने एक एंजिए ओ खुला ओओंगे के तहरत हमने बहुत सारे काम किये उस कि और लास्ट में जाकर हमारा मन राजनीती में आने के लिए मैंने सोचा और मैंने 2013 2013 में मैंने वोलिंटियर रिटार्मेंट होकर मैं राजनीती में आये 2024 में सिक्किम हमारा जो अभी समाने मुखे मंत्री है उनने पार्टी खुला एक हम लोग सपोर्ट करते थे तो एक संगर सा था तो 2014 हम पिर ठीकिट दिया मेरे कंसेंसी मेरा ही अपने वर्थ प्लेस गेजिंग वर्में कंसेंसी से मैं बहुत थोटी कम मार्जिन दो तीन सो विस बड़ से मैं हार गया तो मैंने हमत नहीं हारा तो उसके बार पहली बार कम चुना लगए थे दोजार चोद में चुनाओ मैंने हमारा बहुत कम मार्जिन से हम फार गये फिर भी ठीक उसी दिन नेक्स दे से मैंने काम सुरू किया और हमारा पार्टी अधक से स्रीमान पीए स्तामांग जियावी मुख्यमंद्री महदय ने हमको आसिरवा हमारे बीवाग हम ने दिया हम गोद्बिया इघ्रिकलचर में काम करता था वही हमणारा जोक था और ऑप्रिंटिं प्रेन्टिंग काम धीन आए और सारह चीज पने देख वहाँ ताकि हम स्वान करते हुए था स्वान्द करता है, बंद्दम, हमारा जो चेंजिस आ रहे हैं सिक्किम में एग्रिकलचर में एन्युमल हस्बेंड्री और दूसरे विवाग में भी तो इसे मैं इंज्जूर कर रहा हूं हमको आनन्द मिले किसी का फाइदा हो तो हमको आनन्द और सुखका नीद आता है अगर किसी का दर्थ हो तो हम वो दर् नहीं है जितना भूग का है सास ना यह हमको पता है हमेरा एक दील का बात है हमारे घार में एक पलंग था पीदा जी और माता जी वहाँ पर रहते थे हम इधर उधर सोते थे एक दिन हम महहमन आया हमको अभी भी पता है मैं 6 standard में पढ़ रहा था तो हमारे बाद कपड़ा ओ ज छोटे इदर दूसरे कमरे में जागर हम लोग जो गुंदरी बोलता है, वो पराल से बना हुआ होता है, उसी में हम रात कारना पड़ा था, वो हम कभी भी नहीं बोलते, क्योंकि एक मेहमेन घर में आते समय हमारे पास, हमारे घर के लिए सफिसेन, कपड़ा भी नहीं था, और हम देश में काम कर रहे हैं अब आधा गुम के आए हमारा मुखे मंत्री मौदेन ये मौका दिया काम सिवा करने के लिए हमारा जिंदगी बहुत-बहुत-बहुत सई आभी आप से एक छोटी चिपनी जो राकेश्टिकेट एंड कंपनी जो किसान आंदोरन कर रहे हैं उससे कि हम रभ बोलना मेरा उचित नहीं होगा कि ये नैशनल लेवल का काम है फिर भी जो किसान की बक्से में हैं हम उनको सपूर करते हैं अब आपका कोई ऐसा सपना जो अभी आपने बच्पन से संघर्ष किया हर उस संघर्ष की उस घरी को देखा जैसे हमारे प्दान मंत्री नर जो कहा इनटिग निशन में कि इंडिया इस बादर अफ डेमोकरिस तो ये गर्व की बात है भारत के लिए भारत बासियों के लिए अब भी हम सब भारत बासि हैं उस पर पेक्ष की बात करते हैं आपका कोई ऐसा सपना जो लगा हो बच्पन दिखा हो कि ये करना है आपने स समाज सेवा काम किया बच्पन से प्रंथा आपने संधर्स भी देखा गरीबी देखा और आज मंत्री भी हैं लेकिन अभी भी अपने कोहां से अटाश पाते हैं आपका ऐसा कोई सपना एक आदर से सिक्टिम को बनाने में लगे हुए आप लोग ऐसा को अध्रक सपना की इस सपना तो सपनने में जो देखता है बीपन में नहीं होता है न हमारा परीकल्पना हमारा मोख्य मंत्री बोलते हैं हमरा सपनने परीकल्पन या थरत में अभी किया करना है हम au होगा सपना देखने से तो फिर सपना ही रह सकता है सपना में पैसा इतना होता है विजन हमारा आगे आकर सिक्किम को एक भारत में मोडल इस्टेट बनाना बाओर हमारा पार्टी सिक्किम करांती कारी मौशा पार्टी और हमारा मुख्यमंत्रि महोदय का जुन सोच है अमारा गोषन पत्रा है उनको पूरा करना शिक्किम के जितने बर के आदमी है जैसे बेरोजगार योवादी है और वहाँपर इंट्रप् और उनका सुवह दिन हमारा परम करते बें होगा है और दुसरों को सेवा करना और सिक्रिम को एक स्टेट बनाना हमारा करते乾्ज होगा हम यह principal भात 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 लोकुना जर्मा जी आप हमारे स्कार्ष्टर में आए और आपने जिस्तरे से भी सिक्किन को आपको मॉडल स्टेट बनाने का सपना है अब मुझे लगता है कि जल्दी वो पूरा होगा जिस्तरे से आपकी पार्टी आपकी मुख मंत्री अव सभी लोग बनियोक से लगे हुए हैं साथ साथ आपने कहा कि जो प्रधान मंत्री हमारे देखा भी है देख भी रहा हूं आप लोग कर रहे हैं तो आपको काफी आपको अनंद सुवकामना है आपके जीवन के उस मीशन के लिए जो आपने मॉडल स्टेट बनाने की बात कही है और जिस तरह साथ आप लोग निर्विकार जिस काम भाव से लगे हुए हैं हम आप आशा करते हैं कि आपका इस वर से प्रा नमस्कार